आगे रायपुर से बड़ी खबर आपको बता दें, जहां बिलासपुर इंदौर विमान सेवा की आज से शुरुआत हो रही है। तो केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया इसकी वर्चुअल शुरुआत करेंगे। सीएम भूपेश बघेल भी कार्यक्रम में वर्चुअल शामिल होने वाले हैं। तो सुबह ठीक दस बजकर पैंतालीस मिनट पर बिलासा देवी हवाई अड्डा से इसकी शुरुआत हो जाएगी। तो इकतालीस करोड़ रुपए की लागत से बिलासपुर एयरपोर्ट का विकास किया गया है। तो एक बड़ी सौगात छत्तीसगढ़ वासियों के लिए, खास तौर पर बिलासपुर से इंदौर का जो सफर करेंगे उनके लिए एक बड़ी खबर है, महत्वपूर्ण जानकारी है। तो आज से इसकी शुरुआत हो जाएगी। सीएम भूपेश बघेल भी इस कार्यक्रम में वर्चुअल शामिल होने वाले हैं। इसी खबर पर हमारे सहयोगी उमेश हमारे साथ लाइव जुड़ गए, सीधा उनका रुख कर लेते हैं। उमेश, इसको लेकर इंतजार भी किया जा रहा था और आज इंतजार खत्म हो रहा है कि आज सौगात ये मिलने वाली है कि बिलासपुर से इंदौर विमान सेवा शुरू होगी। कब से इसके टिकट की बुकिंग हम कर सकेंगे?
देखिए, इसकी टिकट की जो बुकिंग है वो हो चुकी है। अगर हम बात करें बिलासपुर से इंदौर के लिए, वो नाइन्टी परसेंट जो टिकट है वो बिक हो चुक, बिक चुकी है।
हम्म
इसके साथ ही अगर हम बात करें तो जिस तरीके से बिलासपुर से भोपाल की जो फ्लाइटें रद्द बंद कर दी गई थी, उससे कहीं ना कहीं बिलासपुर के जो लोग हैं उनको इसके लेकर निराशा थी और वो मांग कर रहे थे कि जिस तरीके से वो लगातार ये कह रहे हैं कि हवाई महानगरों के लिए यहाँ से हवाई सेवा शुरू की जाए, नाइट लैंडिंग के लिए यहाँ पर जो व्यवस्थाएं उसको पूरी की जाए, लेकिन वो ना करके जो फ्लाइटें चल रही हैं उनको रद्द किया जा रहा है, वो गलत है। लिहाजा एक बड़ा निर्णय लेते हुए उड्डयन मंत्री ने बिलासपुर के लोगों को सौगात दिया है और ये कहा है कि बिलासपुर से इंदौर के लिए एक नई फ्लाइट शुरू हुई है, तो कहीं ना कहीं उसकी भरपाई जो भोपाल बिलासपुर भोपाल थी वो रद्द की गई थी, उसकी कहीं ना कहीं भरपाई हो चुकी है। हमारे साथ यहाँ पर टी एस सिंहदेव जी हैं, उनसे भी बात करेंगे कि बाबा ये बिलासपुर से इंदौर के लिए हवाई सेवा शुरू होने वाली है, लेकिन उससे पहले एक फ्लाइट बिलासपुर से भोपाल को रद्द कर दिया गया था। वहीं नाइट लैंडिंग और महानगरों के लिए भी लगातार मांग जारी है।
अब सुलभ और सस्ती वायु सेवा बन गई है तो बहुत और लोगों की आर्थिक स्थिति में आज़ादी के बाद से तुलना करिएगा तो बहुत सुधार आ गया है। आज लगभग जितना अंबिकापुर से रायपुर एसी का ट्रेन का टिकट का कीमत लगता है, अगर हवाई सेवा चालू होगी अंबिकापुर से तो उतने टिकट लगेगा और समय में बहुत बचत होती है। तो इसकी आवश्यकता भी है और लोगों की आर्थिक स्थिति में इतना सुधार भी हो चुका है कि वो वायु यात्रा सतत करते रहेंगे, प्रारंभ करना चाहिए।
ये बिलासा हवाई सेवा की जो सुविधाएं उसको नहीं बढ़ाई जा रही है, राज्य सरकार क्यों ध्यान नहीं दे रही है इस ओर?
इसमें दिक्कत जा रही है कि आर्मी की जो ज़मीन है उसमें एक्सटेंशन को लेके दिक्कत जा रही है, उनकी सहमति नहीं मिल रही।
जी।
इसमें बात हुई थी, पहल हुई थी कि कुछ ज़मीन की अदला बदली करके कोई रास्ता ऐसा निकाला जा सकता है, तो पहल जारी है।
बड़ी हवाई जहाज बिलासपुर में उतरनी चाहिए, उसके लिए रनवे हमको बढ़ाना अनिवार्य है।
क्या प्रयास कर रही है सरकार?
प्रयास कर रही है।
ये थे हमारे साथ टी एस सिंहदेव स्वास्थ्य मंत्री, जिनका ये कहना है कि बिलासपुर में जो हवाई सेवा शुरू की जानी है उसको लेकर सैनिक से जो जमीन लेनी है उस पर कहीं ना कहीं मामला अटका हुआ है, जिसकी वजह से यहाँ पर जो हवाई सेवा की सुविधाएं हैं।
जी। तो चलिए आने वाले समय में और भी विमान सेवा शुरू की जाएंगी, लेकिन फिलहाल आज बिलासपुर से इंदौर के लिए विमान सेवा की शुरुआत हो रही है, जिसके लिए लंबे समय से मांग भी की जा रही थी। तो एक बड़ी सौगात छत्तीसगढ़ वासियों को। बहुत बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी के लिए।